तो आज के इस लेक्चर को वही लोग देखें जिसने हमारा लेक्चर देखा होगा जो कि Populate relationship के रिगार्डिंग था, ठीक है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये उसी के बेस पर है, उसी में हम आगे जो है कंटिन्यू करने वाले हैं। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आपको आई बटन पर मिल जाएगा, क्योंकि अगर आपने Populate के बारे में पढ़ा ही नहीं है तो फिर आपका इस लेक्चर को देखने का बिल्कुल भी मतलब नहीं है, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं पॉपुलेशन में ही कि what is path and match, कि path क्या है, मैच क्या है और इनको कैसे यूज करना होता है अपनी पॉपुलेशन के अंदर, ठीक है। और हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे, लाइक अगर आपने देखा होगा, अगर हम Mongoose में यूज करते हैं लाइक डॉलर ई क्यू और लाइक हम लाइक कैसे यूज कर सकते हैं, ठीक है, not equal, greater than equal, इनको हमें कैसे यूज करना होता है पॉपुलेशन के साथ, तो वो आज हम देखेंगे, ठीक है। पॉपुलेशन रिलेशनशिप के लिए हम यहाँ पर ये कुछ एग्जाम्पल्स लेकर के चलेंगे। चलिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ विदाउट वेस्टिंग टाइम। पहले मैं आपको बता देता हूँ, लाइक अगर आपने हमारा पिछला लेक्चर देखा है तो बेस्ट ऑफ लक बोलता हूँ, वरना आपको मैं थोड़ा ओवरव्यू तो ऑलरेडी दूंगा ही दूंगा। यहाँ पर क्या है हमारे पास, एक तो है स्टाफ्स, यहाँ पर ये बेसिकली स्टाफ्स हैं आपके, मीन्स ये यूजर्स हैं, स्टाफ हैं जिनका नेम और ईमेल हमारे पास है और बाकी तो कुछ नहीं है। ये बेसिकली हमारे स्टाफ के यूजर हैं, ठीक है। अब इन स्टाफ का ना कुछ राइट्स हैं, ठीक है। अब आपका, आप तो पता ही है कि आपका एक जो स्टाफ का यूजर होगा वो आपके डिफरेंट राइट्स हो सकते हैं, ठीक है। लाइक वो वॉशिंग भी करता है, ठीक है, या हाउस कीपिंग भी करता है, मीन्स बहुत कुछ काम करता होगा, ठीक है। तो ऐसे ही मैंने यहाँ पर जो है राइट्स बना के रखे हैं। एक है हाउस कीपर, हाउस कीपर में क्या है बेसिकली स्टाफ आईडी है, स्टाफ आईडी बेसिकली एरे है, ठीक है। लास्ट लेक्चर जो था हमारा जो कि Populate relationship थे, रिलेशनशिप में जो था उसमें क्या होता था बेसिकली हमारी एक स्टाफ आईडी थी, बट यहाँ पर मल्टीपल हैं जो कि मैंने अभी बताऊंगा कि ये मल्टीपल मैंने कैसे क्रिएट किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो कि हमारा एक राइट जो है बेसिकली मल्टीपल स्टाफ्स को जो है असाइन है, ठीक है। मीन्स कि ये वाला स्टाफ आईडी बेसिकली ये वाला स्टाफ यूजर जो है ये हाउस कीपर भी है, ये भी हाउस कीपर भी है, ये भी हाउस कीपर है, ठीक है। अभी यहाँ पर जो है कुछ ऐसे भी यूजर हैं जो हाउस कीपिंग भी कर रहे हैं और कुछ आपके वॉशर भी हैं, ठीक है। लाइक कुछ ऐसी आईडीज हैं बट यहाँ पर दो हैं। लाइक यहाँ पर देखोगे ये आपका ये वाला यूजर है जो कि यहाँ पर एग्जिस्ट करता है एंड ये वाला, ठीक है, जो कि यहाँ पर एग्जिस्ट करता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर एक राइट को यहाँ पर मल्टीपल स्टाफ जो है परफॉर्म कर पा रहे हैं, ये हमारा बेसिकली स्ट्रक्चर है। अब देखिए मैं यहाँ पर जो मेरा क्वेश्चन है, जो मेरा पॉपुलेशन रिलेशनशिप लगाने का है, वो मेरा क्या है बेसिकली जब मैं राइट्स को फाइंड करूंगा, लाइक मैं यहाँ से जैसे ही मैं राइट्स को निकालूंगा तो उनके साथ मेरी स्टाफ आईडीज की इंफॉर्मेशन आनी चाहिए और मैं कुछ उन पर ऑपरेशन भी परफॉर्म करूंगा, लाइक इक्वल हो गया, not equal हो गया, कि मैं चाहूंगा कि वही यूजर्स निकल के आए या वही स्टाफ निकल के आए जिसका नेम ये है या कुछ समथिंग जो है हम अभी देखने वाले होंगे, ठीक है। तो I hope आपको हमारा क्वेश्चन जो है समझ में आ चुका होगा। हमें क्या करना है, राइट आईडी के बेसिस पर हमें स्टाफ निकालने हैं विद उनके नेम एंड ईमेल, ठीक है।
और हम ये चेक करेंगे कि हमें इस नेम के लाइक ही चाहिए, ठीक है। मतलब हम यहाँ पर जो अभी हमने बताया था वो हम एग्जाम्पल्स यहाँ यूज़ करने वाले होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये एपीआईज हैं जो कि आप भी आपको पता होगा लास्ट लेक्चर में हमने स्टाफ क्रिएट वाली देखी थी जिसमें नेम एंड ईमेल जाता है, स्टाफ आपका क्रिएट हो जाता है, ठीक है। राइट्स में क्या है, राइट्स में यहाँ पर मैंने ये थोड़ा न्यू चेंज किया है इसमें, लाइक अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ अपना मॉडल, तो मॉडल में जाओगे लाइक राइट मॉडल, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, आपको पता ही होगा लास्ट लेक्चर देखा होगा कि जब भी हमें पॉपुलेट यूज करना होता है तो हमें यहाँ पर अपना स्टाफ आईडी या कोई भी है जो भी आपकी बेसिकली आप जिस पर रिलेशन लगाना चाहते हो उसका हमें टाइप जो है mongoose dot schema dot types dot object ID देना होता है। बट यहाँ पर मैंने एक एरे दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक एरे दिया हुआ है जो कि basically staff ID as a array store होगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो है स्टाफ आईडी जो है एज अ एरे स्टोर हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए मैं बात कर लेता हूँ। अब हमारी जो एपीआई है, अगर मैं यहाँ पर आता हूँ राउट्स के अंदर, राउट्स के अंदर जो कि बेसिकली है हमारी ऑल राइट, ऑल राइट करके हमारी एक एपीआई है जो कि बेसिकली क्या करेगी, लाइक मैं यहाँ पर आता हूँ तो लास्ट लेक्चर में तो मैंने बता ही दिया था, लाइक अगर मैं यहाँ से इसको सेंड करता हूँ, मैंने यहाँ पर क्या डाला, write ID, write ID means जो हमारा राइट्स है ना, ये वाला राइट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लाइक इसी आईडी को डालूंगा तो आपको पता है यहाँ पर zero one two three four means five users हैं जो कि हमारे स्टाफ में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक, मीन्स राइट हमारा ले रहे हैं, ठीक है। लाइक मैं यहाँ से जैसे इसको सेंड करता हूँ तो मेरे पास स्टाफ आईडीज आएंगी, लाइक यहाँ पर देख पा रहे हो ना, स्टाफ आईडीज के अंदर आपको फाइव डेटा आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर वन का ये हो गया, टू का ये हो गया, ठीक है, मतलब सारे के सारे यूजर्स आ रहे हैं, प्रॉपर है, ठीक है। ये तो अभी बेसिकली मैंने लास्ट लेक्चर्स तक की बात कर ली थी कि कैसे हमने पॉपुलेट यूज किया था और कैसे हमने यहाँ पर ये डेटा फैच करा था, ठीक है। बट हम थोड़ा एडवांस में आ जाते हैं, जो कि अभी आज मैंने बताया कि आपको पाथ एंड मैच का यूज करना है। तो मैं आ जाता हूँ अपने राइट कंट्रोलर के अंदर, लाइक राइट यहाँ पर देख पा रहे हो, ये हमने लास्ट लेक्चर में देख ही लिया था, ये बेसिकली ये रहा, ठीक है। पॉपुलेट हमने किस पर लगाया, स्टाफ आईडी के बेसिस पर। स्टाफ आईडी क्या है आपकी, ऑब्जेक्ट आईडी है। यहाँ पर देख पा रहे हो ना, staff ID as an object of an array, ठीक है। यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना आपको, ठीक है। तो यही बेसिकली मैंने पास किया, तो इसके बेसिस पर क्या हो रहा है, वो बेसिकली सारा का सारा डेटा लेकर के आ रहा है अपना स्टाफ आईडी के बेसिस पर, ठीक है, प्रॉपर है। बट आज हम बात करने वाले हैं कि इसके अंदर पॉपुलेट के अंदर हम थोड़ा एडवांस में कैसे जाएं और आगे भी हम इसमें एडवांस में जाते जाएंगे, ठीक है। मैं हर एक लेक्चर में बार बार एक्सप्लेन नहीं करूंगा, मैं अपना पूरा एग्जाम्पल, ठीक है। तो आई होप आप अंडरस्टैंड हो पा रहे होंगे, ठीक है। तो आज मैं बताने वाला हूँ आपको पाथ एंड मैच के बारे में। सबसे पहले मैं बात करूंगा पाथ क्या होता है, ठीक है। अब पाथ आपको पता ही है कि पाथ मीन्स एक रास्ता, ठीक है। अब पाथ यहाँ पर क्या है, बाय डिफॉल्ट। अगर मैं पॉपुलेट के पास जो बाय डिफॉल्ट पाथ होता है वो बेसिकली आपका ये एज अ स्ट्रिंग पास हो रहा है, ये रहा, ठीक है। ये एक पाथ है जो कि आपने प्रोवाइड किया, यहाँ पर पाथ किया बेसिकली स्टाफ आईडी कि हमें इस पाथ का रास्ता दो, मतलब पाथ का जो डेटा है, जो भी हमारे रास्ते पर जो भी चीजें हैं वो हमें निकाल कर दे दो, ठीक है। तो ये आपका बेसिकली एक पाथ है। अब अगर मैं द वे मान के चलिए, अगर मेरे को पाथ को मैनुअली डिफाइन करना है या मेरे को इसके अंदर कुछ चेक्स लगाने हैं, ठीक है, तो वो मैं कैसे लगाऊंगा, ठीक है, मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ एज अ स्ट्रिंग, मैं यहाँ पर एज अ ऑब्जेक्ट पास करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे को जब भी मान के चलिए आप क्या कर रहे हो, लाइक अगर आप मल्टीपल यहाँ पर पॉपुलेट यूज करते हो तो I hope आपको अंडरस्टैंडेबल रहा होगा कि हम यहाँ पर क्या करते हैं, मल्टीपल पास कर देते हैं। लाइक जैसे हमने यहाँ पर स्टाफ आईडी पास किया, ऐसे ही हम यहाँ पर जो है अपने मल्टीपल पास कर देते हैं। बट यहाँ पर अब मैं चाहता हूँ अपने स्टाफ आईडी के बेसिस पर कुछ कंडीशंस लगाना, ठीक है, लाइक इक्वल का हो गया, ठीक है, नॉट इक्वल हो गया, या आपका ग्रेटर देन इक्वल हो गया, या लाइक हो गया, तो उसके लिए हमें यहाँ पर path यूज करना होगा, वरना आपका ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है। वर्क यहाँ पर हमें कराना है तो यहाँ पर हमें path यूज करना होगा, यहाँ पर हमें वो प्रोवाइड कर देना कि हमारा path क्या है, बेसिकली स्टाफ आईडी, ठीक है। अब इसके बेसिस पर भी ये मेरे को सेम डेटा लेकर के देगा, ठीक है। हालांकि हमने हमें अभी हमने यहाँ पर जो है एक ऑब्जेक्ट के अंदर path नाम की की प्रोवाइड की है, जिसमें हमने path प्रोवाइड कर दिया स्टाफ आईडी। ये हालांकि सेम वैसा ही आपका काम करेगा जैसा कि स्ट्रिंग के साथ ये वर्क कर रहा था विदाउट एन ऑब्जेक्ट। लाइक अगर मैं इसको सेव करके यहाँ पर रन करता हूँ, अभी भी ये सेम वर्क करेगा, ठीक है। तो अभी बेसिकली सर्वर स्टार्ट हो रहा है बेसिकली मेरा, ठीक है। आ, हाँ देख सकते हो यहाँ पर भी अभी जो है मेरा सेम वर्क कर रहा है, क्योंकि अभी बेसिकली जैसा कि मैंने आपको बताया वो डिफॉल्ट एक path ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आपको पता चला इंटरनली आप path कैसे डिफाइन कर सकते हो एंड path है क्या। अब मैं बात कर लेता हूँ मैच के बारे में, ठीक है। मैच जैसा कि आपको नेम से ही समझ में आ रहा है, मैच क्या होता है, मैचिंग करने के लिए। लाइक अगर आप मैचिंग करने के लिए लाइक आप इक्वल यूज करो, लाइक यूज करो, नॉट इक्वल यूज करो, ग्रेटर देन इक्वल यूज करो, तो ये मैच ऐसा ही कुछ काम करता है। तो यहाँ पर भी एक ऑब्जेक्ट पास होता है। अभी यहाँ पर क्या होता है, लाइक मान के चलिए आपको पता है कि Populate मेरा लगा हुआ है स्टाफ आईडी के बेसिस पर, और स्टाफ आईडी जो है मेरी मल्टीपल्स है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे इस राइट के अंदर उनका नेम लाइक मैं डिफाइन कर रहा हूँ वो है, या मैं सर्च कर रहा हूँ वो है, तो वही नेम यहाँ पर शो, मतलब कि वही मेरे को डेटा लेकर के आए। लाइक मान के चलिए ये जो मेरा राइट था, ये जो मैंने राइट आईडी पास की है यहाँ पर, यहाँ पर मेरे वही स्टाफ्स आए जिनका नेम क्या है बेसिकली आदित्य है, ठीक है, या उनकी ईमेल Aditya at the rate Gmail dot com है, बाकी स्टाफ नहीं आए, ठीक है। मतलब मैं पर्टिकुलर स्टाफ को ढूंढना चाह रहा हूँ कि जिसमें नेम क्या है उसका आदित्य। तो आप ऐसे कैसे लगा सकते हो, लाइक आप यहाँ पे लिखोगे नेम कॉलन एंड यहाँ पर आप डायरेक्ट लिख दो, लाइक मैंने लिख दिया आदित्य, और यहाँ पर ध्यान रखिए जो भी आप यहाँ पर डिफाइन कर रहे हो या जो भी आप आदित्य वगैरह लिख रहे हो वो आपका वही होना चाहिए सेम टू सेम जो कि आपका यहाँ पर डला हुआ है डेटाबेस के अंदर, ठीक है। लाइक ए कैपिटल है तो आप ए कैपिटल ही लिखिए, बाकी सब स्मॉल लिखिए, वरना आपका डेटा नहीं आएगा, ठीक है। अब ये जो है डेटा मैं जो है अपने यहाँ से भी ले सकता हूँ, बट मैं यहाँ पर आपको अंडरस्टैंड करा रहा हूँ इसलिए मैं यहीं पर लिख करके चलूंगा, आप वरना रिक्वेस्ट डॉट बॉडी डॉट करके डेटा ले सकते हो, ठीक है। अभी देखिए मैंने इसको सेव कर दिया है, मैंने यहाँ पर लिखा है नेम आदित्य है, तो अब यहाँ पर ये मैच करेगा कि मेरे को वही स्टाफ से निकाल करके देना है जिसका नेम क्या है आदित्य है, ठीक है। लाइक मैं यहाँ से जो है सेंड करता हूँ, तो अभी यहाँ पर देखोगे एक ही स्टाफ आ रहा है क्योंकि एक ही स्टाफ का नाम जो था वो आदित्य था, ठीक है। अब लाइक मान के चलिए आपका जो है डिफरेंट चेक्स लगाना चाहते हो कि नेम उसका आदित्य हो एंड ईमेल उसका हो Like Sandeep at the rate Gmail dot com, ठीक है। हालांकि आपको पता है कि ऐसा जो है स्टाफ एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। इस ईमेल से जो है ना Sandeep at the rate Gmail dot com ऐसा कोई यहाँ पर एग्जिस्ट भी नहीं करता है, ठीक है। और यहाँ पर ये दोनों कंडीशन चेक करेगा कि उसका नेम आदित्य होना चाहिए एंड ईमेल इसका ये होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको सेव करूंगा तो ऑब्वियसली बात है ये मेरे को डेटा नहीं ला करके देगा। अगर मैं यहाँ से सेंड करता हूँ तो यहाँ पर जो है स्टाफ आईडी जो है एम्प्टी आएगा, क्योंकि ऐसा कुछ मैच ही नहीं करा। लाइक अगर मैं यहाँ पे लिख देता Aditya at the rate Gmail dot com तो ये चेक करता कि क्या नेम उसका आदित्य है एंड ईमेल इसका Aditya at the rate Gmail dot com है, वही मेरे को स्टाफ जो है यहाँ पर ला करके दो। अगर मैं यहाँ से सेंड करता हूँ, लाइक मैंने यहाँ से सेंड किया तो देख सकते हो अभी प्रॉपर डेटा आ रहा है। ये तो मैंने बात कर ली सिंपल path एंड मैच के बारे में। अभी देखिए मैच थोड़ा और मैं डीपली में जाने वाला हूँ, जैसा कि मैंने अभी आपको एग्जांपल बताए कि हमें यहाँ पर और भी एग्जाम्पल्स देखने हैं, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको डायरेक्ट एग्जाम्पल बता दिया, ठीक है, ये बेसिकली नॉर्मल यूज होता ही है, ठीक है। अब मैं बात कर लेता हूँ जो मेरा नेक्स्ट एग्जाम्पल होने वाला है वो मेरा होने वाला लाइक के ऊपर, ठीक है, कि मैं लाइक कैसे यूज करूँ, ठीक है। अगर आप चाहते हो, लाइक मैं चाहता हूँ जिसमें जीमेल आ रहा है, जिसकी ईमेल में जीमेल आ रहा है, उन सभी का मेरे को स्टाफ का डेटा ला करके दे दो, ठीक है। तो वो आप कैसे लगा सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पर लिखा ईमेल और यहाँ पर लाइक मैं देखिए, हालांकि मैं ऐसा तो होगा नहीं, ऐसा कोई सर्च नहीं करेगा कि जीमेल हो जिसके अंदर वही आए, तो इसलिए वो कुछ ना कुछ और सर्च करेगा, बट मैं आपको एक एग्जांपल दे करके चल रहा हूँ, ठीक है। मान के चलिए मैं ईमेल के ऊपर लाइक का ऑपरेशन जो है परफॉर्म करने जा रहा हूँ, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, डॉलर रेग एक्स यूज करना होगा, रेजेक्स, ठीक है। तो यहाँ पर हम रेजेक्स यूज करेंगे एंड यहाँ पर आपको पता है लाइक में हमें कैसे यूज करना होता है। अगर मैं सिंपल बात करूँ तो कुछ इस तरीके से होता है। अगर आप माइस्क्यूएल वगैरह पढ़े होंगे, लाइक यहाँ पर आपका कुछ नेम है और यहाँ पर ये परसेंटेज चलता है, ठीक है बेसिकली, बट यहाँ पर जो है हमारा चलेगा स्टार, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिखा रेजेक्स, ठीक है, कॉलन। अब यहाँ पर देखो मेरे को यहाँ पर मैं अगर पेस्ट करूँ तो मेरे कुछ इस तरीके से माइस्क्यूएल में चलता था, ठीक है। बट यहाँ पर जो है परसेंटेज की तरह, परसेंटेज की जगह जो रिप्लेस हो जाता है आपका स्टार आ जाता है, डॉट स्टार, ठीक है। मीन्स कि यहाँ पर हम लगाएंगे डॉट स्टार, ठीक है। एंड यहाँ पर देखो ये स्ट्रिंग जो है आप अपने यहाँ से लेकर के आ सकते हो, यहाँ से, ठीक है, मतलब यहाँ से आप बॉडी से पास करो और यहाँ पर गेट कर लो। फिलहाल में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ऐसा ऐसा ही पास कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस परसेंट को हटा देता हूँ। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है, डॉलर एजेक्स पास किया। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ कि आगे कुछ भी हो इसके, एंड मैंने यहाँ पर लगा दिया, इसके पीछे भी कुछ भी हो तो भी चलेगा, ठीक है। मीन्स यहाँ पर क्या कर रहा है बेसिकली ये सर्च कर रहा है कि जिसके ईमेल में अगर संदीप एग्जिस्ट करता है वही मेरे को डेटा ला करके दो, ठीक है। अब लाइक मान के चलिए यहाँ पर मैंने सर्च किया, अभी देखिए मेरे को पता है डेटा नहीं आएगा, अभी कुछ और बातें हैं जो कि मेरे को आपको बतानी है इसी के अंदर, ठीक है। तो डेटा नहीं आ रहा है क्योंकि ऐसा कुछ यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है। अब लाइक मान के चलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया जीमेल, ठीक है।
अब आपको पता है मेरे जो पांचों के पांचों यूजर थे, पांचों के पांचों स्टाफ जो थे, उनके पास जीमेल एग्जिस्ट करती है, वो भी जीमेल आ, आ रही होती है, ठीक है। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो जीमेल सभी में कॉमन है, ठीक है, सभी में कॉमन है। लाइक मान के चलिए मैंने यहाँ पर जो है कैपिटल लिख दिया जीमेल, तो क्या मेरे को डेटा आएगा? क्या ये मैं आपको आंसर का मतलब क्वेश्चन कर रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके थोड़ा सोच समझ के बोल सकते हो कि क्या आपको ये डेटा मिलेगा अब, ठीक है। अभी मैंने स्मॉल जी जीमेल पास किया था, अब मैंने कैपिटल पास किया, अब मेरे को क्या डेटा मिलेगा? तो अगर मैं यहाँ से सेंड करूंगा मेरे को डेटा नहीं मिलेगा, ठीक है, स्टाफ आईडीज का डेटा नहीं मिलेगा। अब ये बोलोगे आप क्यों नहीं मिला, ठीक है। अब आपको पता होगा जब हम यहाँ पर पास करते हैं तो ये क्या कर रहा है, बेसिकली कैपिटल जीमेल चेक कर रहा है। तो यहाँ पर कैपिटल जीमेल जो है किसी के पास एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। तो जब भी आप लाइक ऑपरेटर लगाते हो, मीन्स जो है रेजेक्स आप यूज करते हो नेमिंग के साथ, ठीक है, तो उसके साथ आप यूज करके चलें ऑप्शंस, ठीक है। ऑप्शंस में हम यहाँ पर पास कर देंगे आई, आई मीन्स ये इग्नोर कर देगा कि आपका जो यहाँ पर स्ट्रिंग लिखा हुआ है वो कैपिटल है या स्मॉल है, उसको वो एज अ ट्रीट करेगा। आ, मतलब कोई मतलब वो अपने माइंड में ये नहीं रखेगा, मीन्स मैं माइंड क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए प्रोग्रामिंग है, वो ये नहीं सोचेगा कि वो स्मॉल है या कैपिटल है, बस उसको जो मैच कर रहा है जीमेल से, लाइक में जो जीमेल मिल रहा है उसको, वो उसका मतलब उसके साथ जो कंपेटेबल हो रहा है, चाहे वो कैपिटल हो चाहे स्मॉल हो, उसको इग्नोर कर देगा और जो मिलता है उसको यहाँ से उठा लेगा। तो अब जो है आपके पास सारा का सारा डेटा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं सर्च करता हूँ, ठीक है, सेंड करता हूँ। अभी बेसिकली सर्वर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहा हूँ अभी इसने क्या किया, इग्नोर कर दिया केसेस, जो means upper case and lower case का जो फर्क होता है ना, अब उसने वो इग्नोर कर दिया। क्यों इग्नोर कर दिया? क्योंकि हमने यहाँ पर आई पास कर दिया। इससे क्या हुआ है, इसने capital Gmail and small Gmail दोनों को इग्नोर कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो उससे मैच करेगा वही डेटा ला करके देगा। अब लाइक मान के चलिए मैंने यहाँ पर लगाया लाइक आदित्य के ऊपर लगाया, ठीक है, लाइक आदित्य है, सॉरी आदित्य, या मैं एडी पास कर लेता हूँ जिसमें एडी आता हो, ठीक है। लाइक मैंने यहाँ से सेव किया एंड आई थिंक अभी सर्वर स्टार्ट हो रहा होगा, ठीक है। अभी यहाँ से मैं सेंड करता हूँ, हाँ अभी एडी जो है बेसिकली मेरे इसी में आ रहा था, ठीक है। अगर लाइक मैं कुछ कॉमन देखता हूँ, लाइक मान के चलिए लाइक मैं ए डाल देता हूँ, ठीक है, सिंपल ए ए डाल दूंगा तो बहुत सारे ऐसे नेम्स हैं जिनके अंदर मेरा ए एग्जिस्ट करता है, लाइक आदित्य है, शिवम है, ठीक है। तो कुछ ऐसे यूजर्स हैं जिनमें एग्जिस्ट करता है, ठीक है। ये अब यहाँ पर देख पा रहे हो आदित्य के अंदर एग्जिस्ट करता है, आशीष के अंदर एग्जिस्ट करता है, शिवम के अंदर, नम्रता के अंदर, कुशल के अंदर। बेसिकली आई थिंक ये पांचों में ही है, ठीक है। ए बेसिकली सभी में कॉमन था। तो आई होप आपको अंडरस्टैंड हो चुका होगा कि कैसे हम लाइक यूज करते हैं अपने पॉपुलेट के अंदर, ठीक है। मीन्स लाइक ऑपरेटर होता है बेसिकली, मीन्स माई में होता है, उसी को मैं यहाँ पर एज अ ट्रीट कर रहा हूँ लाइक, बेसिकली ये लाइक का ही वर्किंग कर रहा होता है, ठीक है। तो हमने एक एग्जाम्पल देख लिया और यहाँ पर अब मैं बात कर लेता हूँ इक्वल एग्जाम्पल का, ठीक है। यहाँ पर इक्वल आप कैसे चेक करोगे, ठीक है।
तो यहाँ पर भी आपको सिंपल क्या करना है, लाइक मान के चलिए मैं ईमेल पर इक्वल लगा लेता हूँ, या आप बेस, आपके पास बेसिकली नंबर है आपके डेटाबेस में, ठीक है, तो आप उस पर भी लगा सकते हो। मैं फिलहाल में यहाँ पर क्या करता हूँ, बेसिकली आप भी आपको दिखा रहा हूँ कि मैं ईमेल के ऊपर इक्वल का बेसिकली अपना चला रहा हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पर जो है हमने लिख दिया लाइक जिसका नेम क्या हो, सॉरी जिसका ईमेल क्या हो, like Kushal at the rate Gmail dot com हो, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा Kushal at the rate Gmail dot com. और ये भी ध्यान रखिए इक्वल आपका तभी वर्क करेगा जब आपका प्रॉपर स्मॉल केस है तो डेटाबेस में भी स्मॉल केस हो, या यहाँ पर अपर केस है तो वहाँ पर भी अपर केस हो, मीन्स आपके दोनों चेक करेगा वो केस, ठीक है। यहाँ पर देख पा रहे हो कि आपका वही आ रहा है जो कि ईमेल आपने यहाँ पर डाला। लाइक अगर यहाँ पर आप के कैपिटल डाल देते हो तो आपका डेटा नहीं आएगा क्योंकि वो इक्वल नहीं होगा, ठीक है। मीन्स उसमें क्या है, के कैपिटल डाल रहे हो आप और यहाँ पर डेटाबेस में क्या है, के स्मॉल है, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो डेटाबेस में बेसिकली डेटा नहीं आया है, ठीक है। तो ये मैंने बात कर ली इक्वल के बारे में। एंड then अब जो आ जाता है हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल, लाइक वो आ जाता है हमारा नॉट इक्वल, ठीक है। तो नॉट इक्वल हम कैसे लगाते हैं, एनी करके, ठीक है, एनी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं वो स्टाफ्स निकाल रहा हूँ जिनकी email Kushal at the rate Gmail को छोड़ करके, लाइक यहाँ पर मैं स्मॉल के लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वो चेक करेगा कि हाँ कैपिटल के डालिए तो वहाँ पर क्या डली हुई डेटाबेस के अंदर स्मॉल के, तो वो Kushal at the rate Gmail dot com को भी वहाँ पर हमारे स्टाफ के अंदर दे देगा जब हमारा रेस्पॉन्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वही मेल डालनी होगी जिसको हमें नहीं चाहिए, ठीक है। या आप नेम के ऊपर लगा लो, जरूरी नहीं है मैं ईमेल के ऊपर लगा रहा हूँ तो आप भी ईमेल के ऊपर लगाओ, नेम के ऊपर लगाओ, चाहे आपके पास जो भी है वो उसके ऊपर लगाओ, जो भी आपके स्टाफ के अंदर एडजस्ट करता है। फिलहाल में मैंने क्या किया, नॉट इक्वल लगाया और यहाँ पर देखोगे Kushal at the rate Gmail, Kushal वाले को छोड़ करके बाकी यूजर्स आएंगे, ठीक है, मीन्स बाकी स्टाफ आएगा आपका। इस तो आदित्य आ रहा है, आशीष आ रहा है, शिवम आ रहा है, नम्रता आ रही है, बाकी कुशल नहीं आ रहा, ठीक है। तो नॉट इक्वल का भी देख लिया। एंड नेक्स्ट जो हमारा आ जाता है वो आ जाता है आपका ग्रेटर देन इक्वल, ठीक है, जी टी, ठीक है। अब यहाँ पर ग्रेटर देन इक्वल के लिए बेसिकली गाइज मेरे पास कोई इंटीजर वैल्यू तो नहीं है, आ, यहाँ पर इंटीजर वैल्यू नहीं है, लाइक एज वगैरह होनी चाहिए थी। अगर आपके पास है तो आप डायरेक्ट क्या करिए, लाइक अगर आपके पास कोई एज नाम का बना हुआ है या कुछ भी है तो आप यहाँ पर एज लगाइए, ग्रेटर देन इक्वल लगाइए एंड देन यहाँ पर जो है आप अपना नंबर पास कर दीजिए, ठीक है। बट मेरे पास ऐसा कोई एडजस्ट नहीं करता है कि स्टाफ के अंदर, तो मैं इस चेक को यहाँ पर लगा नहीं सकता हूँ, बट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, आप ऐसे तरीके से यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको जो है सारी कंडीशंस पता चल चुकी होंगी मैच के अंदर की कि हम किस किस तरीके से क्या क्या यूज कर सकते हैं, जैसा कि हम सिंपल यहाँ पर फाइंड में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट लेक्चर्स देखना ना भूलिएगा, क्योंकि पॉपुलेट के ऊपर मैं और भी लेक्चर्स लेकर के आ रहा हूँ। इसको हम थोड़ा डीपली में लेकर के जाएंगे कि पॉपुलेट के अंदर भी एक आप पॉपुलेट लगा सको, मीन्स रिलेशनशिप के अंदर आप एक और रिलेशनशिप लगा सको, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर्स देखना ना भूलिएगा। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। So thank you.